हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Waseem I Khan, assistant professor, Shri Shivaji law college Parbhani, Maharashtra, India. तो आज हम Positive School of Criminology का सेकंड पार्ट डिस्कस करेंगे, जिसमें हम डिस्कस करेंगे Enrico Ferri को। Enrico Ferri ने कॉजेज ऑफ क्राइम किस किस को बताया और क्राइम का बेस क्या है, वो Enrico Ferri का पॉइंट ऑफ व्यू जानने की कोशिश करेंगे हम इस लेक्चर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। Positive School of Criminology का सेकंड पार्ट आज हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम Enrico Ferri, जो दूसरा सपोर्टर है Positive School of Criminology. पहले लेक्चर में हमने सीजर लोम्ब्रोसो का अप्रोच देखा था। अब Enrico Ferri की बर्थ हुई 1856 में और उसकी डेथ हो गई 1928 में। ये Enrico Ferri था। Ferri found that geographical, psychological, social and economical factors are important aspects. अब क्रिमिनलिटी, पर्सन क्राइम क्यों करता है, ये जानने की कोशिश किया Enrico Ferri ने, और उसने ये बताया, उसको स्टडी करने के बाद ये पता चला कि पर्सन जियोग्राफिकल मतलब जहां पर वो रहता है, जिस एरिया में वो रहता है, वो भी कहीं ना कहीं उसके बिहेवियर को अफेक्ट करता है। पर्सन अच्छा बिहेव कर रहा है उस पर भी जियोग्राफिकल फैक्टर्स होते हैं, और बुरा बिहेवियर कर रहा है, क्राइम कर रहा है, इसके पीछे भी जहां पर वो रह रहा है वो एक रीजन हो सकता है। साइकोलॉजिकल है ना, साइकोलॉजिकल फैक्टर, पर्सन की साइकोलॉजी भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है उसके अच्छा या बुरा बनने में। सोशल, जिस सोसाइटी में पर्सन रहता है वो सोसाइटी में मेंबर्स ऑफ अ सोसाइटी भी रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, और इकोनॉमिकल फैक्टर भी रिस्पॉन्सिबल हो सकता है कि पर्सन पुअर है, रिच है, ये भी एक फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हो सकता है अकॉर्डिंग टू Enrico Ferri कि पर्सन के क्रिमिनल बनने में। देखिए, criminal is not born criminal, yet there are several deformities or anomalies right from birth which if not eradicated by treatment may lead to crime. अब सीजर सॉरी Enrico Ferri का मानना यह था कि क्रिमिनल पैदा नहीं होते, बल्कि कुछ ऐसे फिजिकल एबनॉर्मेलिटीज है, फिजिकली कुछ ऐसे कमियां होती है पर्सन में जो बाय बर्थ उसमें एग्जिस्ट करती है, और अगर वक्त के चलते उस फिजिकल कमियों को अगर हम रिमूव नहीं करते, उसको ठीक नहीं करते, तब वो फिजिकल एबनॉर्मेलिटी पर्सन को क्राइम की तरफ लेकर जाती है। तो मतलब Enrico Ferri का भी मानना यहां पर यह था कि कुछ फिजिकल एबनॉर्मेलिटीज बाय बर्थ होती है और अगर उस फिजिकल एबनॉर्मेलिटी को ठीक ना किया जाए तब वो फिजिकल एबनॉर्मेलिटी पर्सन को क्राइम की तरफ लेकर जा सकती है। Crime is the synthetic product of three main factors. उसने तीन मेन फैक्टर्स बताया एनरिको फेरी ने, और ये इसका मिश्रण है क्राइम। देखिए फिजिकल और ज्योग्राफिकल, पहला फैक्टर उसने बताया फिजिकल और ज्योग्राफिकल, पर्सन की फिजिक्स और जिस जगह पर वो रह रहा है, ये एक कारण। दूसरा एंथ्रोपोलॉजिकल, उसके बॉडी। तीसरा साइकोलॉजिकल और सोशल, कि मतलब साइकोलॉजिकल और सोशल, उसकी साइकोलॉजी क्या है, सोसाइटी में कौन से रह रहा है वो, मतलब किस लोगों के इर्द गिर्द वो रह रहा है, मेंटली वो साउंड है या अनसाउंड है, ये सारी चीजें मिलकर ही पर्सन के बिहेवियर को अफेक्ट करती है। मतलब लॉ अबाइडिंग सिटीजन है तब भी ये सारा फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होंगे उसके पीछे, और अगर पर्सन क्राइम भी कर रहा है तब भी ये सारे फैक्टर्स मिलकर काम कर रहे हैं, तब वो जाकर क्राइम कर रहा है, ऐसा एनरिको फेरी का मानना था। He firmly believed that a criminal is a creature of his own environment. उसका एक पक्का कहना यह था, वो फर्म था अपने कहने पर, उसका पूरा पूरा भरोसा यह था कि criminal is a creature of his own environment, जहां पर वो रहता है वहीं से वो क्रिमिनल बनता है। मतलब अच्छे इन्वायरमेंट में रहेगा तो अच्छा बनेगा, ऐसा गलत इन्वायरमेंट में रहेगा तो वो क्रिमिनल बनेगा, लाइक that. अब देखिए, ही क्लासिफाइड क्रिमिनल इनटू फाइव। अब एनरिको फेरी ने अपनी अपनी स्टडी किया और स्टडी करने के बाद उसने क्रिमिनल को पांच टाइप्स में क्लासिफाई किया। उसमें था एक इंसेन क्रिमिनल, दूसरा बॉर्न क्रिमिनल, तीसरा हैबिचुअल क्रिमिनल, चौथा ओकेजनल क्रिमिनल और पांचवा क्रिमिनल बाय पैशन, है ना। चार टाइप्स जो क्रिमिनल की सीजर लोम्ब्रोसो ने बताया था उसी को कंटिन्यू किया एनरिको फेरी ने। उसका भी मानना था कि पागलपन क्राइम करने पे मजबूर करता है, कुछ फिजिकल एबनॉर्मेलिटी ऐसी है कि जो पर्सन के वक्त के चलते ठीक ना की जाए तो पर्सन को वो क्राइम की तरफ लेकर जाती है और वो फिजिकल एबनॉर्मेलिटी बाय बर्थ होती है, तो बॉर्न क्रिमिनल को भी उसने एक्सेप्ट किया। तीसरा हैबिचुअल क्रिमिनल, कुछ फैक्टर्स ऐसे होते हैं जो पर्सन को हैबिचुअल क्रिमिनल बनाते हैं। और चौथा ओकेजनल क्रिमिनल के पर्सन ओकेजनली बाय नेचर वो क्रिमिनल नहीं होता है, लेकिन सर्कमस्टांसेस उसको क्राइम करने पर मजबूर करते हैं। तो ये चारों टाइप्स को हमने डिटेल में पिछले लेक्चर में डिस्कस किया हुआ है सीजर लोम्ब्रोसो के। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो आप उस लेक्चर में जाकर डिटेल में वो सुन सकते हैं। जो पांचवा टाइप एनरिको फेरी ने बताया हुआ है वो है क्रिमिनल बाय पैशन। अब क्रिमिनल बाय पैशन क्या है, देखिए, criminals by passion are those who involve in commission of crime due to impulse, anger or jealousy and feel repentance in future. Criminal by passion वो क्रिमिनल होते हैं कि जो आउट ऑफ एंगर ऑफेंस करते हैं, जो अपने नर्व्स पे कंट्रोल नहीं रख सकते, जेलसी, किसी से जलने की वजह से ऑफेंस किया उन्होंने, अचानक में गुस्से से मैं आने की वजह से ऑफेंस कर लिया, अपने नर्व्स पे उन्होंने काबू नहीं रखा इसलिए ऑफेंस किया। ऐसे ऑफेंडर ऑफेंस तो करते हैं गुस्से में, लेकिन बाद में वो गुस्सा कम होने के बाद अपने किए पर पछताते हैं फ्यूचर में। ऐसे क्रिमिनल को क्रिमिनल बाय पैशन की कैटेगरी में एनरिको फेरी ने रखा है। अब देखिए, एनरिको फेरी का मानना यह था कि the social economic factors according to Ferri consist of, जो सोशल इकोनॉमिकल फैक्टर्स है क्राइम, क्राइम करने के पीछे, क्रिमिनल बिहेवियर के पीछे, उसमें क्या-क्या आएंगे फेरी ने बताया है। उसमें डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन, जितनी पॉपुलेशन डेंस होगी, जितनी आबादी घनी होगी, उतना ज्यादा लोगों को क्राइम करने का मौका मिलेगा। तो डेंस पॉपुलेशन जो है वो एक फैक्टर हो सकता है पर्सन के क्रिमिनल बिहेवियर के पीछे, कि जितना ज्यादा आबादी होगी पर्सन के पकड़े जाने के चांसेस उतने कम हो जाएंगे, और ये चांस पकड़े जाने के कम चांसेस जो है उसको डर नहीं रहेगा पकड़े जाने का, तो हो सकता है कि वो क्राइम ज्यादा करे। तो डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन एक रीजन हो सकता है पर्सन को के क्राइम करने के पीछे, क्योंकि ऐसा होता है। मुंबई जैसे सिटी में जो स्लम एरिया है वहां पर आप देखोगे तो इतना ज्यादा डेंस पॉपुलेशन है कि अगर पर्सन कौन अंदर रह रहे किसी को कुछ पता नहीं होता है। दूसरा रीजन एनरिको फेरी ने ये बताया सोशल इकोनॉमिकल फैक्टर्स में पब्लिक ओपिनियन। देखिए कुछ टाइम ऐसा होता है कि public opinion plays a very important role, कि पब्लिक ओपिनियन, पब्लिक हमारे बारे में क्या सोचती है, ये भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है। और पब्लिक हर कोई अपने बारे में एक ओपिनियन रखता है, तो मजबूरी में पर्सन वैसा बनने, वैसा पर्सन बन जाता है, है ना। मतलब क्या हुआ, public opinion plays a very important role. लोग जैसा कहेंगे, अगर किसी पर्सन को बार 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 हम क्रिमिनल के नजर से ही देख रहे हैं, तो हो सकता है कि वो क्राइम करने पर मजबूर हो जाए, क्योंकि उसको तो लगेगा ना मैं क्राइम नहीं भी किया तब भी लोगों का ओपिनियन मेरे प्रति क्राइ-, क्रिमिनल का ही है, तो फिर उस क्राइम करने से क्या होने वाला है, तो वो क्राइम करेगा। तो पब्लिक ओपिनियन भी एक क्या हो गया, एनवायरमेंटल सॉरी, अ, फैक्टर है अकॉर्डिंग टू फेरी, जो क्राइम करने पर मजबूर करता है। रिलीजन, इंडिया में है ना डाइवर्सिटी ऑफ रिलीजन है, अलग अलग मजहब के लोग यहां पर रहते हैं, रिलीजन के लोग रहते हैं, धर्म के लोग रहते हैं, तो ये भी एक फैक्टर हो सकता है। हर कोई अपने रिलीजन को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है और दूसरे के रिलीजन को कम, कमतर दिखाने की कोशिश करता है। ये फैक्टर भी रिलीजन, ये भी एक फैक्टर फेरी ने बताया कि ये भी एक फैक्टर है क्रिमिनल बिहेवियर के पीछे।
है ना। फैमिली सर्कमस्टांसेस, तो फैमिली सर्कमस्टांसेस है, अगर घर में बार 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 पेरेंट्स आपस में झगड़ रहे होंगे तो ये भी एक Enrico Ferri ने बताया कि ये भी एक फैक्टर हो सकता है क्रिमिनल बिहेवियर के पीछे। इंडस्ट्रियल परस्यूट क्या होता है कि रूरल एरिया से लोग माइग्रेट होकर अर्बन एरिया में जाते हैं काम की तलाश में। अब वहां पर जब जाते हैं वो तो फैमिली नहीं होती है उनके साथ में। अब जब वो पैसा जो कमाते हैं, कभी इंडस्ट्री में उनको काम लगता भी है, कभी नहीं भी लगता है। जो यहाँ के लोग रूरल एरिया के लोग जो अर्बन एरिया में जा रहे हैं, वहां पर बहुत ज्यादा लोग जमा होने के बाद अलग-अलग टेरिटरी के अलग-अलग एरिया के लोग वहां पर जमा होते हैं, डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन आता है और उसके वजह से भी क्राइम बढ़ते हैं। ये भी एक फैक्टर है according to Enrico Ferri. The system of education, system of education भी एक रीजन बताया Enrico Ferri ने कि एजुकेशन मतलब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में अगर फॉर एग्जांपल इक्वालिटी मेंटेन नहीं की जा रही है, वो भी एक फैक्टर हो सकता है। गरीबों को एडमिशन नहीं, अमीरों को एडमिशन, इस तरीके का जो फैक्टर है तो ये भी एक क्राइम करने पे मजबूर करने वाला फैक्टर है। अल्कोहलिज्म, शराब के नशे में बहुत सारे लोग ऑफेंस करते हैं, तो ये भी एक Enrico Ferri ने बताया कि रीजन हो सकता है क्राइम के पीछे। Economic and political condition, person की इकोनॉमिक कंडीशन, अगर उसकी बेसिक नीड फुलफिल करने के लिए ही उसके पास अगर पैसा नहीं है तो वो क्या करेगा, हो सकता है कि वो क्राइम करे अपनी बेसिक नीड को फुलफिल करने के लिए। पॉलिटिकल कंडीशन, अब पॉलिटिकल कंडीशन कैसी हो सकती है कि पॉलिटिकल पार्टीज अपना उल्लू सीधा करने के लिए किसी लोग, दो लोग, लोगों को आपस में भी लड़वा सकते हैं। जब वो आपस में लड़ेंगे तो डेफिनेटली वो क्राइम करेंगे, तो पॉलिटिकल कंडीशन भी एक फैक्टर हो सकती है क्रिमिनल बिहेवियर के पीछे। Public administration and justice and police, ये भी एक रीजन बताया Enrico Ferri ने कि कभी-कभी ये भी एक रीजन हो सकता है क्राइम के पीछे। तो Enrico Ferri का ये अप्रोच था। उसने टाइप्स ऑफ क्रिमिनल में चार जो सीजर लोम्ब्रोसो के थे वही कैरी फॉरवर्ड किया, एक ऐड किया वो क्रिमिनल बाय पैशन है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो, अ, आज का लेक्चर था आपके समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक शेयर कीजिए। Thank you, thank you very much.